हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कोरोना संक्रमन की रोगठाम के लिए कोविट गाइडलाइन की सकती से पालना करवाने का आभान किया उन्होंने कहा कि जन जागरुकता से ही कोरोना पर अंकुष लगाया जा सकता है उन्होंने 2 अक्टूबर गांधी चैनती से प्रदेश में शुरू होने वाले जन जागरुकता अभियान के बारे में भी चर्चा की उन्होंने बताया कि सरकार प्रदेश में 8 करोड मास का वितरन करेंगी जन प्रतिनीती घर खर जाकर मास वितरन करेंगे साथी घर गर जाकर लोगों को कोरोना संक्रमन से बचाव के लिए जागरुक किया जाएगा इसके लिए 3 और 4 अक्टूबर को सभी मंद्री और विधायक अपने जिलो और विधान सभा के दोरे पर रहेंगे मुखे मंद्री ने कोरोना जन जागरुकता अभियान को आंदोलन का रूप देने पर जोर दिया जोदपूर से इस चर्चा में राजे सभा सांसत राजेन रगेलोद पूर्व महापौर घंशाम ओजा रामेश्पर दादीज नगर निगम आयोक सुरेश कुमार ओला वो रोहताश्पतोमर सहित अन्य अधिकारी उपस्त थे जागरुक टिवी के लिए जोदपूर से मुकेश शीमर की रिपोर्ट